तो आज कांग्रेस पार्टी के नेता Jairam Ramesh ने कुछ ऐसा लिखा, अडानी ने अंबुजा सीमेंट एसीसी और सांघी इंडस्ट्रीज खरीद लिया है और अब ओरिएंट सीमेंट को भी खरीदने वाले हैं। यह कंपटीशन से भरा एक ऐसा बाजार था जहां सुनिश्चित किया जाता था कि कीमतें कम रहें।
अब उसे सिर्फ दो बड़ी कंपनियों के द्वारा नियंत्रित किया जा रहा है। मोदी मैड मोनोपोली से महंगाई बढ़ाकर जनता को लूटने का यह सबसे ताज़ा उदाहरण है। याद कीजिए, इस वर्ष अप्रैल में रिजर्व बैंक के पूर्व डिप्टी गवर्नर विरल आचार्य ने भारत में महंगाई बढ़ने के लिए कुछ चुनिंदा बड़ी कंपनियों को जिम्मेदार बताया था। मोनोपोली करके ये कंपनियां 10 से 30 प्रतिशत तक कीमतें बढ़ा देती हैं। लूट का यह सिलसिला तभी रुकेगा जब प्रधानमंत्री सत्ता से बाहर जाएंगे। लोग सब देख रहे हैं और समझ रहे हैं, आने वाले चुनाव में इन सब का जवाब देंगे।
इसी के साथ कांग्रेस नेता Jairam Ramesh ने एक अखबार का आर्टिकल भी शेयर करा। देश की सभी सीमेंट कंपनियां जिस कच्चे माल के बहाने कीमती 20 प्रतिशत तक बढ़ा चुकी हैं, वह एक साल में 50 प्रतिशत तक सस्ता हुआ है। अब आगे अब इस आर्टिकल में देखिए, सीमेंट कंपनियों ने कच्चे माल की बढ़ी हुई कीमतों का हवाला देकर एक महीने में ही दाम तेरह प्रतिशत तक बढ़ा दिए हैं। नतीजतन उत्तर पूर्व समेत देश के कई हिस्सों में सीमेंट की 50 किलो की बोरी चार सौ रुपये में मिलने लगी है। हालांकि कई हिस्सों में दाम अभी तीन सौ बयासी रुपये तक चल रहे हैं।
गौर करने वाली बात यह है कि सीमेंट कंपनियों ने जिस आयातित कोल और पेटकोक के दाम बढ़ने का हवाला देकर सीमेंट महंगा किया है, वह सस्ता हुआ है। और तो और पिछले एक साल में कच्चे माल के दाम 50 प्रतिशत तक घट चुके हैं। क्या सही में भाई यह लूट तभी कम होगी जब पीएम मोदी सत्ता से बाहर जाएंगे? इस बार में अपनी राय हमारे साथ कमेंट के माध्यम से जरूर शेयर करें और वीडियो को लाइक करके चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर दें।